Du SOL के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर के एग्जाम्स दिसंबर में स्टार्ट हो रहे हैं, बल्कि कल से ही कुछ एग्जाम्स स्टार्ट हो रहे हैं। तो आप सभी के दिमाग में ना बहुत सारे डाउट्स हैं, स्पेशली फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चों के दिमाग में बहुत सारे डाउट्स हैं। ऑल्दो इस वीडियो में मैं जो भी बातें करने वाला हूं वो फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ सभी बच्चों के लिए हेल्पफुल रहेंगी जिनका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। Because ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जैसे एडमिट कार्ड को लेकर हैं, या आपके एग्जाम के टाइमिंग को लेकर हैं, मोबाइल फ़ोन को लेकर है, कैलकुलेटर को लेकर है, ले जाना है नहीं ले जाना है। तो इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूँ। पूरा वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, पूरा वीडियो आपको देखना है, ठीक है। उससे पहले सब्सक्राइब करो चैनल, बेल आइकन प्रेस करो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, हमारी एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, जहां पर आपको बहुत सारा कंटेंट है जो आपके काम का है वो आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं फटाफट से जो आपके काम की है। देखो, आपने जब इलेवन ट्वेल्थ में अपने एग्जाम दिए थे तो आप क्या करते थे, आप एक बोर्ड लेकर जाते थे, जो गत्ता बोलते हैं बेसिकली, जिस पर आप अपनी आंसर शीट रखते थे। तो क्या मुझे एग्जाम में वो बोर्ड, कार्डबोर्ड जिसको बोलते हैं, क्या वो लेकर जाना है? देखिए, कार्डबोर्ड लेकर जाना है नहीं लेकर जाना है वो आपकी पर्सनल चॉइस है। बट अगर आप कार्डबोर्ड लेकर जा रहे हैं तो आपको ट्रांसपेरेंट कार्डबोर्ड लेकर जाना चाहिए जो बिल्कुल प्लेन होगा, जिसमें आर पार दिखाई देगा, ताकि चीटिंग की किसी भी संभावना को आप नकार सको, मतलब कि आप पकड़े ना जाओ। अगर आप कार्डबोर्ड पे कुछ लिख कर ले गए तो फिर वहां पर आपके लिए पंगा हो सकता है। हालांकि वहां पर जिस बेंच पर आप बैठते हैं वहां पर ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, आप अपनी आंसर शीट को रखेंगे वहीं पर, विदाउट कार्डबोर्ड भी आप अपने आंसर को ईजीली वहां पर लिख पाएंगे। तो कार्डबोर्ड लेकर जाना नहीं लेकर जाना वो आपकी मर्जी है, आपको कैरी करना है वो। बट अगर लेकर जाओ तो भाई ट्रांसपोर्ट ट्रांसपेरेंट जो होता है ना, बिल्कुल वाइट, वही लेकर जाइएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मोबाइल फ़ोन को लेकर है, मोबाइल फ़ोन अलाउड है नहीं है? मोबाइल फ़ोन भाई देखो सिंपल है यार, समझो, मोबाइल फ़ोन अलाउड होता है कभी एग्जाम के अंदर? नहीं होता ना। अब आप मोबाइल फ़ोन लेकर भी चले गए तो दो ही सूरत होंगी उसकी, या तो फ़ोन आपके एग्जामिनेशन हॉल से बाहर रखवा दिया जाएगा जो कि रिस्क है, वहां से गायब हो सकता है, या फिर आपके एग्जामिनेशन हॉल के अंदर टीचर के पास आपके बैग में या किसी और के बैग में या टीचर की टेबल पर रखवा दिया जाएगा, वहां पर भी रिस्क है, कोई और उठाकर ले गया तो फिर क्या होगा। अब अगेन मोबाइल फ़ोन लेकर जाना नहीं लेकर जाना ये भी आपके हाथ में है, बट एग्जाम से पहले आपसे वो मोबाइल फ़ोन ले लिया जाएगा, ये आपको सोचना है। आपके साथ अगर कोई एग्जाम देने जा रहा है, मतलब आपका कोई रिलेटिव या फादर मदर कोई आपके साथ जा रहे हैं, तो आप एग्जामिनेशन सेंटर में जाने से पहले अंदर उनको वो फ़ोन पकड़ा सकते हैं। अदरवाइज सबसे बढ़िया तरीका क्या है, अगर आप अकेले जा रहे हो या तो नॉर्मल फ़ोन ले लो जो पाँच सौ सात सौ हज़ार के फ़ोन आते हैं, जिन्हें हम कीपैड वाला फ़ोन बोलते हैं बेसिकली, है ना, या तो आप वो ले जाइए, अगर वो खो भी गया तो दुख नहीं होगा। बट सबसे बढ़िया ऑप्शन क्या है, बगैर फ़ोन के चले जाओ अगर पॉसिबिलिटी है तो। अदरवाइज फ़ोन वहाँ खो सकता है, वो आपका रिस्क रहेगा, उसमें Delhi university की कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। बैग लेकर जाना है, बैग लेकर जाओ, मगर अगेन रखवाना कहाँ होगा वो बैग आपसे एग्जामिनेशन हॉल के बाहर ही रखवा दिया जाएगा। एग्जामिनेशन हॉल के अंदर आपका बुक, आपकी किताबें कुछ भी अलाउड नहीं होता है।
तो सिंपल सी बात ये हमें समझनी है कि भाई बैग ले जाना और मोबाइल फ़ोन लेकर जाने में रिस्क है, क्योंकि वो खो सकते हैं। अब आपके ऊपर डिपेंड है आप क्या करोगे, ठीक है। दूसरी चीज़, कैलकुलेटर अलाउड है कि नहीं है। देखिए, जैसे कुछ न्यूमेरिकल्स होते हैं, कुछ पेपर्स ऐसे होते हैं, जैसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात करूं, वहाँ पर कैलकुलेटर अलाउड है, मगर बेसिक कैलकुलेटर ही ले जाना अलाउड है। साइंटिफिक कैलकुलेटर या वॉच के अंदर कैलकुलेटर या ऐसी वॉच ले जाना जिसमें Android वॉच जिसको बोलते हैं, आजकल बहुत एडवांस आ गई हैं, ऐसी वॉचेज ले, ले जाना भी बिल्कुल अलाउड नहीं है। बेसिक कैलकुलेटर आप ज़रूर कैरी कर सकते हैं, वो अलाउड है, ठीक है। उसके अलावा इंपॉर्टेंट एक चीज़ और है कि भाई आपको जो डॉक्यूमेंट कैरी कर रहे हैं अपने एग्जाम्स में वो क्या क्या लेकर जाने हैं। देखो, सबसे पहली चीज़ आपका एडमिट कार्ड, ऑफकोर्स उसके बिना तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी। एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट निकलवा लेना, black and white print out या कलर प्रिंट आउट, जो भी आपको सूट करे वो आप प्रिंट आउट निकाल लेना उसका, ठीक है। आपका आईडी कार्ड होगा वो आपको लेकर जाना है साथ में। उसके अलावा कोई भी गवर्नमेंट आईडी ले सकते हैं, पैन है, आधार कार्ड है, पासपोर्ट है, कोई भी गवर्नमेंट आईडी आप एक लेकर जा सकते हैं। अब आप ये मत सोचना कि इन इन डॉक्यूमेंट की ना हार्ड कॉपी ले जाने की क्या ज़रूरत है, प्रिंट आउट की क्या ज़रूरत है, मैं सीधा सीधा फ़ोन में ले जाता हूँ फोटो खींच के। तो भाई फ़ोन वाला कोई भी डॉक्यूमेंट वैलिड नहीं होगा वहाँ पर, ये चीज़ पहले से सोचकर जाइएगा। इसलिए सभी चीज़ों का प्रिंट आउट, बल्कि गवर्नमेंट आईडी के लिए तो मैं आपको बोलूँगा कि ओरिजिनल अपने साथ कैरी कर कर ले जाओ, ठीक है। बट थोड़ा सा ध्यान रखिएगा उसके रास्ते में, बिकॉज बहुत सारे बच्चे मेट्रो बस वगैरह से सफ़र करेंगे। तो ये तीनों चीज़ें आपके साथ ज़रूर कल होनी चाहिए जब आपके एग्ज़ाम के लिए आप जाएंगे। अब आपको एग्ज़ाम का आपका टाइमिंग क्या है, देखो क्योंकि एडमिट कार्ड अभी दो ही कोर्सेज़ के आए हैं, बाकी कोर्सेज़ के इन द मीन टाइम आ जाएंगे। तो एडमिट कार्ड के ऊपर जो भी आपका टाइमिंग मेंशन है ना, और जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर मेंशन है, वहाँ आपको जाना है, उस टाइम के हिसाब से आपको पहुँचना है अपना एग्ज़ाम देने के लिए। अब एग्ज़ाम भाई क्या टाइमिंग है, या तो आफ्टरनून होता है या मॉर्निंग होता है। अब कितनी देर पहले पहुँचे, देखो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा भाई एक घंटे पहले पहुंच जाओ। अब मैं एक घंटे बोल रहा हूँ ना, तब जाकर आप आधे घंटे पहले पहुंचोगे। जैसे अगर आपका पेपर साढ़े नौ बजे स्टार्ट होता है तो साढ़े आठ, पौने नौ या मैक्सिमम नौ बजे तक आपको एग्जामिनेशन सेंटर पहुंच जाना चाहिए। क्योंकि अगर मेरा साढ़े नौ का पेपर है ना, तो आधे घंटे पहले मतलब कि नौ बजे एंट्री स्टार्ट हो जाती है। और अगर आप लेट पहुंचे, पेपर फिर आप ढंग से नहीं कर पाओगे, तो वो एक प्रॉब्लम है। अच्छा, इसका सबसे बढ़िया सॉल्यूशन पता है क्या है? जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आ जाए और उस पर एग्जामिनेशन सेंटर आपको दिख जाए ना, अपने एग्जाम से दो दिन चार दिन पहले या एक दो दिन पहले जब भी आपको वक्त हो ना, उस एग्जामिनेशन सेंटर को जाओ, देखो, उसका रूट समझो कि मैं वहां पर कैसे पहुंचूंगा, मैं गाड़ी से गया तो कितना टाइम लगेगा, मेट्रो से, बस से, ऑटो से, व्हाटएवर जो भी ऑप्शन आपके पास है जिसके थ्रू आप उस सेंटर पर जाएंगे एग्जाम वाले दिन, उससे पहले ही ना वो सेंटर आप जाके देख पाओ।
देख आइए उस सेंटर को जाकर, because ऐसा बहुत बार होता है हम पहले दिन जा रहे हैं एग्जाम देने और वहाँ हम लेट हो गए, क्योंकि पता ही नहीं होता सेंटर कहाँ है, ढूंढते रहते हैं एग्जामिनेशन सेंटर के आसपास घूमते रहते हैं, सेंटर नहीं मिलता मगर हमें। तो अगर आप पहले जाकर देख लोगे ना यार, तो बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए अगली बार जाना जब आपका एग्जाम होगा। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से ना, एग्जामिनेशन सेंटर पहले जाकर ज़रूर ज़रूर देख कर आइए, because ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, और तीस मिनट पहले या आधा घंटा पहले अपने एग्जामिनेशन सेंटर पे आप पहुंच जाओ। और वहाँ पहुंचने के बाद आप आपको करना क्या है, जब आप एग्जामिनेशन सेंटर में एंटर करोगे तो वहाँ ना नोटिस बोर्ड लगा होगा जहाँ पर आप सभी के रोल नंबर के हिसाब से आपको क्लासरूम अलॉट होते हैं, है ना। ये सी आपने ट्वेल्थ के जब बोर्ड दिए होंगे तभी आपने ये चीज़ देखी होगी। तो बिल्कुल वैसे ही अपने क्लासरूम को नंबर देख लेना, किस क्लासरूम में कौन से फ्लोर पे आपको कहाँ बैठना है as per your roll number जो आपके एडमिट कार्ड आपके आईडी कार्ड पे मेंशन होगा, एंड उसके हिसाब से आपको अपने क्लासरूम में जाना है। अब जब आपका एग्जामिनेशन हॉल में जब आप पहुंच जाएंगे, जब आपका एग्जाम शुरू होगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। अब आप आपको आंसर शीट दी जाएगी, ठीक है, वो आपको एक तो प्रॉपर तरीके से फिल करनी है, अपना नाम, अपना नाम तो नहीं मेरे ख्याल से उसके अंदर होता, रोल नंबर वगैरह, आपका एग्जाम का कोड, पेपर का कोड, वो सब बहुत आराम से बहुत तरीके से उसको फिल करना, उसमें गलती नहीं होनी चाहिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट पता है क्या चीज़ है, वहाँ पर ना जब आप एग्जाम दे रहे होंगे एक अटेंडेंस शीट आएगी आपके लिए, जिसमें आपका नाम, आपके रोल नंबर के आगे आपको सिग्नेचर करने होते हैं। भाई ये अटेंडेंस शीट अगर आपने साइन नहीं करी तो फिर ना फ्यूचर में आपका रिजल्ट ख़राब हो सकता है। हो सकता है उस पेपर में आपको एब्सेंट दिखा दिया जाए क्योंकि आपने अटेंडेंस शीट मार्क नहीं करी, अपने सिग्नेचर नहीं करे। तो कैसे भी करके कुछ भी करके ना आपको वो अटेंडेंस शीट साइन करना भूलना नहीं है। अगर आपके पास नहीं आती है ना तो टीचर से आपने मांगनी है कि जी मेरे को अटेंडेंस शीट दो आज की, मैंने अटेंडेंस शीट अभी तक साइन नहीं की है। क्योंकि ऐसा बहुत बार होता है कि रिजल्ट के टाइम पे प्रॉब्लम आती है, आप तो पेपर देने गए थे बट रिजल्ट आता है जी आप तो एबसेंट थे। तो अटेंडेंस शीट एक प्रूफ की तरह भी काम करता है फ्यूचर में अगर कोई ऐसी समस्या आती है तो। भाई अटेंडेंस शीट साइन करना बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। और आप में से ना अगर किसी बच्चे के एडमिट कार्ड में अभी भी किसी भी तरह की आपको कुछ मिस्टेक दिखाई दे रही है, जैसे एग्जामिनेशन सेंटर छपा हुआ नहीं है या आपका नाम नहीं है उसके अंदर, तो या आपके कोई सब्जेक्ट उसमें मिसिंग है, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप दो काम कर सकते हैं। या तो आप एडमिट कार्ड एक बार दोबारा से डाउनलोड करके देख लीजिए, क्या पता ये करेक्शन हो गया हो, और अगर नहीं हुआ है तो आपको सोल इमीडिएटली विजिट करना चाहिए, वहाँ जाकर ये करेक्शन करवाइए, क्योंकि अगर एग्जामिनेशन सेंटर जैसी चीज़ ही मिसिंग है तो आपको क्या पता आपको पेपर देने कहाँ जाना है। ठीक है, तो बैग के बारे में बात हो गई, कैलकुलेटर के बारे में बात हो गई, वॉच के बारे में बात हो गई, आपके टाइमिंग को लेकर बात हो गई, मॉर्निंग इवनिंग जो भी टाइम है उसके हिसाब से बस एक घंटे करीब पहले पहुंच जाना है यार एग्जामिनेशन सेंटर पे, ताकि मारामारी ना हो आपको पेपर लिखने की। ठीक है, दूसरी चीज़, जब आंसर लिखने बैठोगे ना, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इलेवन ट्वेल्थ नहीं है ये, आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो नौ नंबर का, दस नंबर का ऐसे क्वेश्चन होंगे आपके, तो आंसर की लेंथ आपको उस हिसाब से बनानी पड़ेगी। मैं बोलूँगा चार से पाँच पेज का कम से कम आपका मिनिमम एक जो आंसर है वो बनना चाहिए, ठीक है। अगर आप एक एक दो दो पेज में सिर्फ लिख कर आएंगे तो बात नहीं बनने वाली है उससे, ठीक है। ग्रेजुएशन लेवल का पेपर आप दे रहे हो, नौ दस नंबर का एक क्वेश्चन होता है, अकॉर्डिंगली उसकी लेंथ तो भाई देखो ज़्यादा होनी ही चाहिए। तो किसी भी गलतफहमी मत रहिएगा कि टू टू द पॉइंट दो पेज में भर दूंगा और हो गया मेरा काम, तो नहीं होगा आपका काम, बहुत प्रॉब्लम आ जाएगी आपके रिजल्ट के साथ, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें ना आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है <clears throat> अपने एग्ज़ाम से रिलेटेड। और अगर आपका कोई भी डाउट हो ना अभी भी एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, मैं आपको ज़रूर आंसर करूँगा, ठीक है। एंड चैनल सब्सक्राइब अगर अभी तक भी नहीं किया तो भाई आप कर लो, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना, और एप्लीकेशन डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलना। बहुत सारा कंटेंट है वहाँ पर आपके लिए, और साथ में क्लासेस भी हम लोग ऑनलाइन ऑफलाइन मोड पर प्रोवाइड करते हैं, जो आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। शेयर का बटन तो भाई दबाई देना और लाइक कर दीजिएगा। एंड uh, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। All the very best for your exams. Vijay Gupta signing off.